नमस्ते, Greentv के साप्ताहिक कार्यक्रम krishi aur nakshatra में मैं स्मिता सिंह आप सभी का स्वागत करती हूं। आज कार्यक्रम में बात करेंगे 12 मार्च से 18 मार्च तक कैसा रहेगा आपका भविष्य सितारों के मुताबिक। सितारों के मुताबिक आपका भविष्य तो आपको बताएंगे ही, साथ ही हम आज के कार्यक्रम में आपको ये भी बताएंगे कि अगर आप छात्र हैं या आप परीक्षा दे रहे हैं तो आप अपने मन को कैसे एकाग्र रखें, क्या आप मंत्र जप सकते हैं कि आपके मन की एकाग्रता भंग ना हो, आपका पढ़ाई में मन लगे, ये भी हम आपको बताएंगे। और ये तमाम बातें आपको बताने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पंडित अमित पांडे जी। pandit ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका स्टूडियो में।
जी धन्यवाद आपका।
जी तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और जानते हैं कैसा रहेगा आपका भविष्य सितारों के मुताबिक 12 मार्च से 18 मार्च तक। और सबसे पहले सबसे पहली राशि मेष राशि। pandit ji, मेष राशि का rashi phal बताएं।
मेष राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि सप्ताह के शुरुआत में मेष राशि से पंचम भाव में अर्थात सिंह राशि में चंद्रमा गोचर कर रहा है, जिसका परिणाम ये होगा कि शिक्षा में सफलता देगा। अब विशेष करके ऐसे विद्यार्थी जो कि भाषा विज्ञान के विद्यार्थी हैं, कोई विदेशी भाषा सीख रहे हैं, उनको सफलता अवश्य मिलेगी। लेकिन आपको संतान पक्ष से पीड़ा हो सकती है, क्योंकि उसी चंद्रमा के साथ राहु भी लगा हुआ है, ग्रहण दोष का चंद्रमा है। चंद्रमा राहु की युति के चलते आप अपनी संतान से कष्ट पा सकते हैं। अब बात अपने किसान भाइयों की। किसानों के लिए यह सप्ताह थोड़ा सा मुश्किलों भरा हो सकता है। मुश्किल किस बात की, यदि आपने कोई कर्ज लिया है, कोई लोन लिया है, तो आपको मुश्किल में डाल सकता है। दूसरी बात, एक तो पुराना कर्ज परेशान कर भी सकता है और नए कर्ज की भी स्थिति बन रही है, इसलिए आप उसे अवॉइड करें। बेशक आपका काम रुक जाए तो रोक दीजिए, लेकिन कर्ज मत लीजिए। इस सप्ताह आपका शुभ अंक है पाँच और शुभ रंग है हरा।
तो मेष राशि वालों के लिए खास जो सलाह है pandit ji की वो ये है कि आपको इस सप्ताह कर्ज लेने से बचना है, कर्ज आपको बिल्कुल नहीं लेना है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए क्या सलाह इस हफ्ते लेकर आए हैं pandit ji और उनका क्या लकी नंबर, क्या लकी कलर हो सकता है। pandit ji, वृषभ राशि का rashi phal भी बताएं।
वृषभ राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि किसान भाई इस सप्ताह नकदी फसलों से लाभ कमा सकते हैं। जो आपने सब्जी की बुआई कर रखी है, ऐसी फसलों से आपको अच्छा मुनाफा इस सप्ताह मिलेगा। पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी, मतलब आपका सम्मान वर्चस्व भी आपके समाज में अवश्य बढ़ेगा। इतना जरूर है चूंकि चंद्रमा राहु से पीड़ित है, जो कि आपका चतुर्थ भाव है और चतुर्थ भाव माता का भाव होता है, इसलिए कहीं ना कहीं माता पक्ष से आपको पीड़ा रहेगी। माता आपकी इस सप्ताह बीमार हो सकती हैं, उनका ध्यान रखें, विशेष ध्यान रखें। इस सप्ताह शुभ अंक है आपका चार और शुभ रंग है नीला। दोनों का प्रयोग करें, निश्चित रूप से आपका कल्याण होगा।
तो वृषभ राशि वालों के लिए खास जो सलाह लेकर आए हैं pandit ji वो ये कि आपको अपनी माता का खास ध्यान रखना है, माँ के स्वास्थ्य को लेकर आपको सावधानी इस सप्ताह बरतनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मिथुन राशि की। pandit ji, मिथुन राशि के राशिफल में क्या खास है इस सप्ताह?
मिथुन राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि मिथुन राशि के दर्शक इस सप्ताह अधिक प्रयास करेंगे। किसी चीज़ को पाने के लिए एक से ज़्यादा बार प्रयास करना पड़ सकता है। किसान भाइयों को भी श्रम के लिए तैयार रहना चाहिए। इस सप्ताह आपको मेहनत अधिक करना है, काम बहुत ज़्यादा है, समय बहुत कम है। हाँ, भवन निर्माण का योग जरूर बन रहा है, आप कोई निर्माण कार्य इस सप्ताह अवश्य प्रारंभ करेंगे। इस सप्ताह शुभ अंक है आपका तीन और शुभ रंग है पीला। इन दोनों चीज़ों का प्रयोग करें अपने जीवनचर्या में, आपको अवश्य लाभ मिलेगा।
शुभ रंग जो है वो है पीला और शुभ अंक आपका है तीन। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं चौथी राशि कर्क राशि की। pandit ji, कर्क राशि का लकी नंबर, लकी कलर क्या रहेगा इस सप्ताह?
इस सप्ताह आप कृषि संसाधनों के लिए परेशान हो सकते हैं। कृषि के लिए आवश्यक कोई ऐसी वस्तु जो आपके पास उपलब्ध नहीं है वो आपको परेशान कर सकती है। और परेशानी का जो मूल वजह है वह अर्थ है, क्योंकि अर्थ के बिना कोई काम नहीं होता है और अर्थ की चिंता इस सप्ताह आपको अवश्य रहेगी, क्योंकि द्वितीय भाव में चंद्रमा है जो कि राहु से ग्रस्त है और ग्रहण का चंद्रमा धन में बाधा उत्पन्न करता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि आपका कोई भी काम रुकेगा नहीं, एक समय के बाद वह काम आपका पूर्ण हो जाएगा। ऐसा क्यों मैं कह रहा हूँ? क्योंकि दसम भाव में मंगल गोचर कर रहा है इस सप्ताह और मंगल आपका हर प्रकार से मंगल कर देगा। इस सप्ताह आपका शुभ अंक है दो और शुभ रंग है सफ़ेद। दोनों चीज़ों का प्रयोग करें, लाभ अवश्य मिलेगा।
तो ये था पहली चार राशियों का राशिफल। फिलहाल रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक से लौटेंगे तो बताएंगे आगे की राशियों का राशिफल, साथ ही लेंगे आपके सवाल भी। बने रहिए greentv के साथ।
ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका कृषि और नक्षत्र में, जिसमें हम आपको बता रहे हैं आपके सप्ताह भर का हाल क्या रहेगा सितारों की चाल के मुताबिक। और चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि की। pandit ji, सिंह राशि का राशिफल भी बताएं।
सिंह राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि इस सप्ताह काफ़ी तनाव और मानसिक बेचैनी रहेगी, खास करके रविवार और सोमवार के दिन। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि सप्ताह के शुरुआत में रविवार के ही दिन चंद्रमा, जो कि मन का कारक है, वह राहु से पीड़ित होकर के आपके लग्न स्थान में बैठा हुआ है, आपके मन को पूरी तरह से नियंत्रित किए हुआ है। उसके बाद जब रविवार सोमवार बीत जाएगा, सारी चीज़ें स्वतः से ठीक हो जाएंगी जब चंद्रमा कन्या राशि में प्रवेश कर जाएगा। सप्ताह के मध्य में आर्थिक स्थिति भी आपकी अच्छी रहेगी, क्योंकि चंद्रमा द्वितीय भाव में है और मुक्त है, किसी प्रकार के पापयुत नहीं है, तो उस समय आपको धन अच्छा कहीं से प्राप्त हो सकता है। कोई बड़ा काम भी सप्ताह के मध्य के बाद आपका बनेगा, क्योंकि भाग्य जो है वो आपके साथ है, भाग्य आपका पूर्ण सहयोग देगा प्रत्येक कार्य में। इस सप्ताह शुभ अंक आपका है एक और शुभ रंग है मैरून। इन दोनों चीज़ों का प्रयोग करें, आपका कल्याण होगा।
तो सिंह राशि वालों का शुभ अंक एक है और शुभ रंग आपका मैरून है। अगली राशि की बात करें उससे पहले अपने एक दर्शक का सवाल ले लेते हैं। हमारे पास सवाल आया है झांसी से पूर्वा का। इनके जन्म की तारीख है सात अक्टूबर उन्नीस सौ सतासी और स्थान है झांसी यूपी का।
जी। जी।
समय है चार बजकर पच्चीस मिनट शाम का। और इनका सवाल है कि शादी इनकी कब होगी और कहाँ होगी।
जी, पूर्वा जी को बताऊं कि इस समय पूर्वा जी के कुंडली में शुक्र की महादशा चल रही है, शनि की अंतरदशा चल रही है। इस समय तो विवाह का योग नहीं बन रहा है, लेकिन 4 दिसंबर 2018 के बाद आपके जीवन में अच्छे दाम्पत्य के सुख का योग बन रहा है। उसके बाद जब बुध आएगा, बुध शुक्र के साथ नवम भाव में उपस्थित है, जो कि आपका पंचमेश है, तो कहीं ना कहीं से जब पंचमेश आएगा तो आपके जीवन में सब प्रकार की खुशियां लाएगा। निश्चित रूप से आपका विवाह भी बहुत अच्छा होगा और दाम्पत्य जीवन भी आपका बहुत मधुर रहेगा।
एक और सवाल इन्होंने किया है कि किस कहाँ होगी इनकी शादी, उस सवाल का जवाब क्या देना चाहेंगे आप?
देखिए, हमारे ज्योतिष शास्त्र में विवाह का स्थान तो बताने का कोई विधान नहीं है, लेकिन दिशा बताने का विधान अवश्य है। तो इनकी जन्म कुंडली देख करके मैं ये बता सकता हूँ कि इनका विवाह उनके जन्म स्थान से पश्चिम दिशा में होने के पूरे योग हैं। तो पश्चिम दिशा में आप प्रयास करें, आपका जीवन साथी आपके जन्म स्थान से पश्चिम दिशा का निवासी होगा, पश्चिम दिशा में जन्म लेने वाला होगा।
तो उम्मीद करते हैं पूर्वा जी कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अगली राशि कन्या राशि की। pandit ji, कन्या राशि का राशिफल भी बताएं।
कन्या राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि सप्ताह के शुरुआत में कन्या राशि के लोगों के बारहवें भाव में चंद्रमा गोचर कर रहा है, जो खर्च की अधिकता का संकेत दे रहा है। इस सप्ताह खर्च अधिक होंगे, लेकिन खर्च अधिक होने के बावजूद व्यापारिक उन्नति भी उनकी निश्चित है इस सप्ताह। हाँ, रही बात किसान भाइयों को, तो किसान भाई किसी भी प्रकार के भूमि संबंधित विवाद में ना पड़ें, भूमि संबंधित विवाद ना करें, ये इनके लिए नुकसानदायी सौदा हो सकता है। सावधानी आपसे अपेक्षित है। इस सप्ताह शुभ अंक आपका है दो और शुभ रंग है क्रीम। दोनों चीज़ों का प्रयोग करें, निश्चित रूप से कन्या राशि के लोग इस सप्ताह सफल रहेंगे।
तो शुभ अंक आपका दो है और शुभ रंग आपका क्रीम है। ये तो था कन्या राशि का राशिफल। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं तुला राशि के राशिफल की। pandit ji, तुला राशि का राशिफल कैसा रहेगा 12 मार्च से 18 मार्च तक?
तुला राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि उसके पहले एक सलाह दूं, आप इस सप्ताह क्रोध ना करें, क्योंकि क्रोध की अधिकता से आपके अपने जीवन साथी से आपका संबंध खराब हो सकता है। बेशक तुला राशि के चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो, दोनों का क्रोध अपने जीवन साथी को ही नुकसान पहुंचाने वाला है। हाँ, रही बात हमारे किसान भाइयों को, तो किसान भाइयों को बताऊं कि आपकी जो आशा है खास करके लाभ के प्रति, उसके अनुरूप आपको लाभ इस सप्ताह नहीं मिलेगा। निराश ना हो, थोड़े से कम में संतोष करें, संतोष भी आगे के लिए अच्छा रहेगा। महिला वर्ग से इस बात कहूं कि महिला वर्ग इस सप्ताह किसी प्रकार के रोग से पीड़ित हो सकती हैं। तो जो तुला राशि की हमारी महिलाएं हैं, हमारी माताएं बहनें हैं, उन्हें अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए 12 मार्च से लेकर के 18 मार्च तक। इस सप्ताह शुभ अंक है आपका एक और शुभ रंग है गुलाबी। दोनों चीज़ों का प्रयोग करें, निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा।
तो तुला राशि की महिलाओं के लिए विशेषकर ये सलाह है कि वो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और एक जो खास सलाह आपके लिए है वो ये है कि क्रोध से आपको बचना है, क्रोध पर आपको संयम रखना है। pandit ji, क्रोध जो है वो हर राशि के लोगों के लिए एक समस्या है। क्रोध बड़ी जल्दी आता है लोगों को। क्या ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक कोई ऐसा मंत्र है जिसका अगर हम उच्चारण करें, उस मंत्र को बोलें तो हमारा क्रोध शांत हो?
देखिए, क्रोध के लिए तमाम उपाय हमारे ज्योतिष शास्त्र में कहे गए हैं, लेकिन जो क्रोध का मूल कारक ग्रह है ज्योतिष शास्त्र में वो है मंगल। मंगल को क्रोधी कहा ही जाता है। अगर लग्न में मंगल हो या लग्नेश और लग्न किसी भी प्रकार से मंगल से दृष्ट हो, वीक्षित हो, तो ऐसा जातक क्रोधी स्वभाव का होगा ही होगा। और वर्तमान में चूंकि तुला राशि पर मंगल की दृष्टि पड़ रही है, इसलिए मैंने ये बात बताई कि क्रोध आपको आ सकता है और अपने जीवन साथी को ही प्रभावित करेगा।
तो क्रोध से यदि बचना है तो दो उपाय करना चाहिए। एक तो आपको चंद्रमा की पूजा करनी चाहिए। चंद्रमा चूंकि मस्तिष्क का कारक है, मन का कारक है, तो मन शांत रहेगा तो क्रोध कम से कम आएगा। दूसरा, मंगल स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। मंगलवार के दिन गाय को गुड़ खिलाएं, गेहूं खिलाएं और मंगल के मंत्रों का जप करें। ये उपाय करके आप अपने क्रोध को नियंत्रण में ला सकते हैं।
ये हर राशि के जातक कर सकते हैं।
बिल्कुल, ये हर राशि, ये एक यूनिवर्सल सत्य है, सार्वभौमिक सत्य है। और जो सार्वभौमिक नियम होते हैं वो संसार के सभी प्राणियों पे, सभी जो इंसान हैं उस पे समान रूप से लागू होते हैं।
तो क्रोध पर संयम रखने के लिए आप मंगल स्त्रोत का पाठ कर सकते हैं। ये सभी राशि के जातकों के लिए ये उपाय है। अगर आपको क्रोध आता है तो मंगल स्त्रोत का पाठ आप कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि की। pandit ji, वृश्चिक राशि का राशिफल भी बताएं।
वृश्चिक राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि सप्ताह विद्यार्थी वर्ग शिक्षा में अवश्य सफलता प्राप्त करेगा। हाँ, रक्त संबंधी विकार आपको परेशान कर सकता है, खास करके एनीमिया हुआ, बीपी हुई, इस तरह के रोग आपको समस्या में डाल सकते हैं इस सप्ताह। हाँ, किसान भाइयों को इतना जरूर ध्यान रखना है कि जो आप नया अन्न इस वर्ष उत्पन्न कर रहे हैं, इस सप्ताह वो सारे अनाज आपके लिए लाभदायी सिद्ध होंगे। नए अनाज के व्यापार से आपको लाभ अवश्य मिलेगा, आपको उसका उचित मूल्य इस सप्ताह मिलेगा। आप इस सप्ताह सौदा करें, निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। शुभ अंक इस बार आपके लिए एक और शुभ रंग है आपके लिए लाल। दोनों चीज़ों का प्रयोग करें, अवश्य लाभ मिलेगा।
तो वृश्चिक राशि वालों के लिए शुभ अंक एक है और आपका शुभ रंग है लाल। फिलहाल यहाँ रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक से लौटेंगे तो बात करेंगे बाकी बची चार राशियों के साथ ही लेंगे आपके सवाल भी। बने रहिए Greentv के साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका krishi aur nakshatra में। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली राशि धनु राशि की। pandit ji, धनु राशि का राशिफल भी बताएं।
धनु राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि इस सप्ताह इन्हें यात्रा से लाभ जो मिलने वाला था उसमें थोड़ा सा विलंब होगा। लाभ तो मिलेगा लेकिन रुक करके, तत्काल नहीं, कुछ समय के पश्चात, इसलिए धैर्य रखें। शिक्षण कार्य में सफलता मिलेगी। इसका मतलब है कि धनु राशि के जो लोग अध्ययन अध्यापन के क्षेत्र से जुड़े हैं वो निश्चित रूप से इस सप्ताह सफल होंगे। मतलब पदोन्नति हो सकती है, सैलरी बढ़ सकती है, मतलब लाभ की स्थिति दिखाई दे रही है। किसान भाइयों को बताऊं, किसान भाई जो फलों की खेती करते हैं वो अच्छा मुनाफा इस सप्ताह कमा सकते हैं। शुभ अंक आपके लिए है नौ और शुभ रंग है सुनहरा। इन दोनों चीज़ों का प्रयोग करें, आपका कल्याण होगा।
तो ये था धनु राशि का राशिफल। चलिए बिना रुके आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली राशि मकर राशि की। pandit ji, मकर राशि का राशिफल भी बताएं।
मकर राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि इस सप्ताह आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा। मतलब यदि कोई बीमारी पीछे रही भी होगी वो इस सप्ताह ठीक हो जाएगी। मौसम का ऐसा प्रभाव आपके ऊपर पड़ने वाला है। आपके ज्ञान में भी वृद्धि होगी, मतलब कुछ नया सीखने को इस सप्ताह आपको अवश्य मिलेगा। किसान भाई बड़े प्रसन्न रहेंगे इस सप्ताह। क्यों? क्योंकि यह सप्ताह उन्हें थोड़ा सा आराम मिलेगा खेती बाड़ी से। जो कठिन परिश्रम वो करते आ रहे थे, इस सप्ताह उससे कुछ उन्हें रिलैक्स मिलेगा और आराम किसे अच्छा नहीं लगता। जब आराम मिलेगा तो मन भी आपका प्रसन्न रहेगा। इस सप्ताह शुभ अंक आपके लिए है आठ और शुभ रंग है नीला। दोनों चीज़ों का प्रयोग करें, अवश्य लाभ मिलेगा।
तो मकर राशि वालों का जो किसान हैं उनका ये सप्ताह काफी उत्तम बीतेगा, आराम से भरा रहेगा। अगली राशि की बात करें उससे पहले चलिए अपने एक और दर्शक का सवाल ले लेते हैं। सुमित हैं जिन्होंने हमें सवाल भेजा है खरगोन एमपी से। इनके जन्म की तारीख है 24 मई उन्नीस सौ बानवे, स्थान है खरगोन एमपी और समय है चार बजकर बीस मिनट शाम का।
ठीक है, हम्म
ये जानना चाहते हैं कि इनकी जॉब कब तक लगेगी और शादी कब तक होगी।
जी, सुमित जी को बताऊं कि इनकी जन्म कुंडली है तुला लग्न की। वर्तमान में बृहस्पति की महादशा चल रही है। बृहस्पति इनके एकादश भाव में बैठा है, जो कि धन देने वाला ग्रह है इनके लिए। और वर्तमान में केतु का अंतर चल रहा है, जो कि इन्हें मानसिक तनाव दे रहा है इस समय। लेकिन चिंता न करें, 19 मार्च 2017 के बाद जब शुक्र का अंतर आएगा बृहस्पति में, वो समय आपके लिए अच्छे दिनों की शुरुआत होगी। और उसमें भी जब चंद्रमा का प्रत्यंतर आएगा, मतलब 28 अगस्त 2017 के बाद, फिर आपके सब प्रकार से कल्याण का समय शुरू हो जाएगा। नौकरी तो मिली जाएगी, नौकरी के साथ साथ आपकी आर्थिक स्थिति भी अच्छी होगी, पारिवारिक स्थिति भी अच्छी होगी और मानसिक रूप से भी आप काफ़ी मजबूत रहेंगे। 28 अगस्त 2017 के बाद आप पाँच महीने का इंतजार करें, निश्चित रूप से आपका सब प्रकार से कल्याण होगा।
तो सुमित जी, आपकी कुंडली के मुताबिक आपकी ग्रहों की चाल कह रही है, आप पाँच महीने का इंतजार करें, समय आपके लिए उत्तम आने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली राशि कुंभ राशि की। pandit ji, कुंभ राशि का rashi phal भी बताएं।
कुंभ राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि इस सप्ताह थोड़ा सा आपका विल पावर कमजोर रहेगा, आत्मविश्वास की कमी महसूस होगी, कोई भी कार्य करने में मन नहीं लगेगा। कहीं ना कहीं उसका कारण क्या है? कारण उसका यह है कि आपका लाइफ पार्टनर थोड़ा सा बीमार है, उसका स्वास्थ्य खराब है, जिसको लेकर के आपका मन किसी काम में नहीं लगेगा। हाँ, इतना ज़रूर है कि आपको इस सप्ताह के मध्य के बाद किसी भी प्रकार से, किसी भी प्रकार के ऐसे स्रोत से आपको लाभ मिल सकता है जिसे आपने पहले से क्रियाशील कर रखा है, जिसमें आप व्यस्त हैं, लगे हुए हैं। इस सप्ताह आपका शुभ अंक है सात और शुभ रंग है बादामी। इन दोनों चीज़ों का प्रयोग करें, निश्चित रूप से आपको लाभ अवश्य मिलेगा।
तो कुंभ राशि वालों का शुभ अंक है सात और शुभ रंग आपका बादामी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आखिरी राशि मीन राशि की। pandit ji, मीन राशि वालों की राशि में क्या है इस बार खास?
मीन राशि के अपने दर्शकों को बताऊं कि इस सप्ताह आपको किसी प्रकार का मानसिक कष्ट रह सकता है, मन थोड़ा व्यथित रहेगा। अपने किसान भाइयों के लिए इस सप्ताह सारे काम नियत समय पे पूर्ण करने की आवश्यकता है और नियत समय पे आप पूर्ण कर भी ले जाएंगे, ऐसी परिस्थितियां आपके आसपास बनेंगी। अधिकारी वर्ग हैं जो मीन राशि के, उनके लिए यह सप्ताह बहुत दबाव वाला सप्ताह होगा, तनाव बहुत अधिक रहेगा, काम बहुत अधिक है, समय बहुत कम है, इसलिए ये सप्ताह अधिकारी वर्गों के लिए परेशान करने वाला हो सकता है। इस सप्ताह शुभ अंक आपका है छः और शुभ रंग है क्रीम। दोनों चीज़ों का प्रयोग करें, निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा।
तो ये था मीन राशि का राशिफल। और जैसा कि कार्यक्रम के शुरुआत में हमने आपसे वादा किया था कि आज हम आपको बताएंगे मन को एकाग्र रखने का मंत्र। अगर आप छात्र हैं, कोई परीक्षा देने जा रहे हैं या किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो आप अपने मन को कैसे एकाग्र रखें, कैसे कंसंट्रेट करें आप पढ़ाई पर, उसके लिए क्या मंत्र होना चाहिए, चलिए ये भी pandit ji से जान लेते हैं। pandit ji, पढ़ाई में अगर कोई छात्र है जिसका मन नहीं लग रहा, क्योंकि परीक्षाओं का दौर चल रहा है, परीक्षाओं का समय है, क्या मंत्र हो सकता है कि मन की एकाग्रता भंग ना हो?
बच्चे हैं, पढ़ते भी हैं और जब पढ़ाई का दबाव ज़्यादा होता है तो पढ़ाई से अलगाव भी उतना अधिक होने लगता है, लोग उससे दूर भागने लगते हैं। तो ऐसे में मैं बहुत बड़ा मंत्र नहीं बताऊंगा अपने दर्शकों को, खास करके अपने विद्यार्थियों को, ताकि वो दबाव महसूस करें और पढ़ाई छोड़ के वो मंत्र ही दिन भर करें। बहुत छोटा सा मंत्र बताने जा रहा हूं और उस मंत्र का प्रभाव बहुत बड़ा है। मतलब उस मंत्र का जप करने से आपके अचेतना अवस्था में भी जो आप पढ़ेंगे वह हमेशा के लिए संचित हो जाएगा। उस मंत्र का ऐसा प्रभाव है। मंत्र बहुत छोटा सा है, आप इसे नोट कर लें, लिख लें और कभी किसी भी अवस्था में इस मंत्र का जप किया जा सकता है। कोई विशेष नियम नहीं, कोई विशेष कायदा नहीं। हाँ, प्रयास करें कि नहा करके और उसी समय करें, लेकिन अगर समय नहीं मिल रहा है, जब समय मिले, मध्यरात्रि को, सुबह, दोपहर, जब समय मिले आप इस मंत्र को करें। मंत्र नोट करें। मंत्र है माता सरस्वती का बीज मंत्र ऐंग। क्या कहना है आपको? ऐंग। आंख बंद करके अपने दोनों भौहों के मध्य में माता सरस्वती का ध्यान करते हुए केवल कहना है ऐंग ऐंग। सरस्वती का ध्यान कर सकते हैं या दुर्गा का ध्यान कर सकते हैं। आप यह ध्यान करते हुए बोलें ऐंग। इस मंत्र का 24 मिनट तक यदि आप उच्चारण कर देते हैं 24 घंटे में एक बार, तो आप यकीन जानिए जो चीज़ आप 2 घंटे में पढ़ के याद कर सकते हैं वह सिर्फ 20 मिनट में पढ़ करके आपको याद हो जाएगा, आपको तैयार हो जाएगा। क्योंकि इस मंत्र का प्रभाव यह है कि आपकी प्रज्ञा शक्ति काफ़ी बढ़ जाएगी और प्रज्ञा शक्ति जिसकी अच्छी होती है उसे श्रम कम करना पड़ता है।
तो एक शब्द का ये मंत्र है जो pandit ji ने आपको बताया है, लेकिन अगर आप एकाग्र भाव से इस मंत्र का जाप करेंगे तो आपका मन पढ़ाई में जरूर लगेगा। pandit ji बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारियां दी।
जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
जी। फिलहाल आज के कार्यक्रम में इतना ही। अगले सप्ताह फिर होंगे हाजिर अगले सप्ताह के rashi phal के साथ, और rashi phal के साथ साथ आपको बताएंगे एक खास मंत्र, एक खास उपाय भी। अगर आपके घर में गृह क्लेश बहुत ज़्यादा रहता है, मानसिक तनाव से आप जूझ रहे हैं, तो क्या आप एक मंत्र जप सकते हैं कि आपके मन में शांति बहाल हो, आपके घर में खुशहाली लौट आए। उसके लिए खास एक मंत्र क्या होना चाहिए ये भी हम आपको बताएंगे। साथ ही लेंगे आपके सवाल भी। अगर आपका कोई सवाल है, आप pandit ji से पूछना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर जो नंबर दिया जा रहा है आप उस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, देखते रहिए Greentv.